रितु हो मेरी तुराज का हम सौन्धर ये दिखाते हैं पसंत पंच मिकी तुमको हम कथा सुनाते हैं हन्ष वाहिनी शार दिमा को शीष नवाते हैं रितु हो मेरी तुराज का हम सौन्धर ये दिखाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये कथा है बड़ी महान जब सुनो लगाते ज्यान इस कथा की है पहचान फिले मुह मांगा वर्दान रितु बसंत की जब मदमाती जूम के आती हैं उपवन लेता हैं अंगडाई फसले गाती हैं टाल डाल पर कली जूमती और जूमते फूल पवन सुगंधित हो जाती है ये मन के अनखूल हर हर साड़ी पहने धर्ती पीले किये सिंगार सरसों के फूलों पर आये खिल के मस्त बहार कोयल गाए नाच मयूरा लहराते हैं खेत पेडों पर आ गई नई को पल योवन लगे विसेश कलियों की पंखुरियों पर भवरे मंडराते हैं वसंत पंचम की तुमको हम कथा सुनाते हैं ये कथा है बड़ी महार जब सुनो लगाते जां इस कथा की है पहचां दिल मुह मांगा वर्दां पहले सुनाता हूं मैं तुमको कालांतर की बात कैसे की थी ब्रह्मा जी ने स्रिष्टी की शुरुआत स्रिष्टी की रचना कर डाली फिर थुई फिर आकाश लेकिन कोई जीव नहीं था था केवल प्रकाश चारो तरफ था वीराना जीवन बिन सब अग्यात जिधर देखते नजर उठा के लगता बस एकांत नहीं पक्षियों का कोला हल नहीं कहीं कोई शोर। प्रिथवी पर केवल सन्ना का छाया था हर गोर। ऐसा देख के ब्रह्मा जी चिंतित हो जाते हैं। रितुओं मेरितुराज का हम सौंदर ये दिखाते हैं। हम कथा सनाते हैं। ये कथा है बड़ी महार जब सुनो लगा दे ख्यान। इस कथा की है पहचान दिल मुह मांगा वर्दान। मानव का निर्माण किया फिर करके सूच विचार। पिर्त्वी पर जीवों का पहला रखा था आधार। जन जीवन से युक्त हो गई धरा हुई खुशहाल। लेकिन ब्रम्हाजी के मन में रह गया एक मलाल। सुर सरगम और साज नहीं था नहीं कहीं आवास। रस्विहीन लग रहा था सबके जीने का अंदाज। प्रम्हाजी ने मन में सोचा कैसे करूं उपाए। जिससे सबके जन जीवन में खुशहाली आ जाए। यही सोच के विश्णू जी के पास में जाते हैं। पसंत पंचम की तुम को हम कथा सुनाते हैं। हम कथा सुनाते हैं। यह कथा है बड़ी महान। जब सुनो लगाते ध्यान। इस कथा की है पहचान। दिल मुह मांगा वर्दान। विश्णू जी से ब्रम्हाजी सब हाल सुनाते हैं। श्रिष्टी की रचना की सारी बात बताते हैं। पिनवाणी बिन ज्यान के सब का जीवन है बेकार। कोई उपाई करो विश्णू जी दूर करो अंधकार। श्री विश्णू जी आदिशक्त का ध्यान लगाते हैं। ध्यान लगाके आदिशक्त को तुरंत बुलाते हैं। श्रिष्टी की रचना की उनको बात बताते हैं। रस्विहीन है श्रिष्टी सारी ये समझाते हैं। जोति पुंज है प्रकटी उनको सत्त बताते हैं। हां सत्त बताते हैं। रित्वों में रित्वराज का हम सौंदर ये दिखाते हैं। हम कथा सुनाते हैं ये कथा है बड़ी महार जब सुनो लगाते ज्यां इस कथा दी है पहचां दिले मुह मांगा वर्दा जोति पुंज का धीरे धीरे बढ़ने लगा आकार सरस्वती माता का उसने रूप लिया है धार हन्स वाहिनी बीना धारी कंचन स्वरन सिंगार स्वेत वस्त धारण कर लगती रजत नदी की थार चार भुजाएं शार दमा केश यामल यामल केश कमल समुखडा अधर फूल से उस पर नैन विशेश एक हात में वीना साजे एक हात में माला एक हात वर की मुद्रा में उठा दया वाला ज्यान की पुस्तक से पलपल होती बरसाते हैं होती बरसाते हैं पसंत पंचम की तुम को हम कथा सुनाते हैं ये कथा है बड़ी महान जब सुनो लगाते ख्यान इस कथाती है पहचान दिल मुह मांगा वर्दान प्रम्भा विश्णु शार्दमा को वंदन करते हैं सुन ब्रम्भा की बात शार्देमा मुसकाती हैं वीणा के तारों से मधुर झंकार बजाती हैं सुन वीणा की स्वर लहरी ये सुन जूम गई मा की तरफ फिर सारी दिशा की दृष्टी घूम गई चर्णों से संगीत बज उठा नदियां गाये गीत तितली भवरे फूलों पे नाचे बन करके मनमीत पन पुवन में फूल खिले भवरे मंडराते हैं पृतु ओ मेरतु राज का हम संदर्य दिखाते हैं हां कथा सुनाते हैं ये कथा है बड़ी महार जब सुनो लगाते ख्यान इस कथा की है पहचान भिले मोह मांगा वर्दान पसंट पंचमी का अनपम दिन धराप आई मां वीणा धारणी सरस्वती शारदे कहलाती मां कीत और संगीत निर्त से जंकृत धरा हुई विद्या ग्यान संदर्य से पूरस कृतिय धरा हुई ग्यान का दान बांट रही वो बहे ग्यान की धारा पसंट पंचमी के दिन जिनको पूजे है जगसारा पूजनिय है वंदनिय है सरस्वती माता पुद्धी विबेक है दायन सद पुद्धी के है दाता देवी देवता शार दिमा को शीष नवाते हैं हाँ शीष नवाते हैं पसंट पंचम की तुम को हम कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये कथा है बड़ी महार सब सुनो लगाते जान इसकताती है पहचान दिल मुह मांगा वरदान